दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करना चाहूंगी आज इंट्राडे में मार्केट ने किस तरीके का मूवमेंट दिखाया, कहां पे इसने प्रॉपर ट्रेडिंग का मौका दिया और कल Fin nifty expiry है तो कल का दिन कैसा रहने वाला है, किस तरीके मूवमेंट देखने को मिल सकता है, एवरीथिंग इन डिटेल आज के इस वीडियो में बात करेंगे, तो आप लोग वीडियो में बने रहना। सबसे पहले बात करना चाहूंगी निफ्टी के बारे में। आपको दोस्तों बोलना चाहूंगी, मैंने प्रीवियस वीडियो में क्लियरली कहा था कि यदि निफ्टी 22,050 के ऊपर कंटिन्यू सस्टेन करता है तो मैक्सिमम चांस है ये क्या करेगा, एक न्यू ऑल टाइम हाई लगा सकता है। ओके, और वैसा ही हुआ। ठीक है, आप देख सकते हैं निफ्टी ने आज जो हाई लगाया है 22,185 के आसपास का। ओके, थोड़ा सा आपको ले चलेंगे स्मॉल टाइम फ्रेम पर और यहाँ पे दिखना चाहूंगी एग्जैक्टली आज इसने दोस्तों सेलिंग का भी मौका दिया था मॉर्निंग में ही। अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ था, यहाँ पे देखिए मॉर्निंग में गैप ओपनिंग देखने को मिला था, बट ओपनिंग के बाद क्या था, ओपन हाई सेम था। क्या था, ओपन हाई सेम, मींस कि यहाँ पे गैप थ्योरी था। देख सकते हैं यहाँ से बहुत अच्छी गिरावट देखने को मिली। और बार बार कहते हैं कि आपको निफ्टी में कितना लेना है, इंडेक्स में आपको ओनली एक मूव में 40 टू 50 पॉइंट लेना होता है इंट्राडे में। ठीक है, और यदि आप ऑप्शन में काम करते हैं तो 20 से 25 पॉइंट इनफ होता है। ठीक है, आप देखेंगे तो यहाँ दोस्तों ये लगभग 22,104 के आसपास का हाई था और यहाँ से मार्केट ने जो लो लगाया था ट्वेंटी वन थाउजेंड, ये 22,021 के आसपास का। ठीक है, 22,021 के आसपास का ऐसे ही कुछ इसने लो लगाया था। तो आपका ये जो क्राइटेरिया था ये इसने फुलफिल कर दिया, मीन्स कि 40-50 पॉइंट मिला और आप एग्जिट इजिली ले सकते थे। बाद में आपको यहाँ पे दिखाना चाहूंगी इसने क्या किया, रेजिस्टेंस ब्रेकआउट दिखाया और फिर आपको बाइंग का भी मौका दिया। ओके, तो ये आपको समझना होगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे देखिए जैसे ही हाई ब्रेक हुआ, ये देखो यहाँ पे रेजिस्टेंस ब्रेकआउट, ये वाली कैंडल क्या है, penetrating candle. Okay, proper retest भी किया, ऐसा नहीं है कि हाई ब्रेक किया और ऊपर चला गया, ये प्रॉपर रिटेस्ट भी किया, यहाँ पे वो बाइंग का मौका दिया और फिर यहाँ से बहुत अच्छा 150 पॉइंट के आसपास का एक मूवमेंट दिखाया। ओके, जिसने मॉर्निंग में सेलिंग का मौका भी दिया और बाद में बाइंग का भी दिया था। तो आपको देखो अपने चांस का वेट करना चाहिए, आपका जो सेटअप है उसका आप वेट करो, मौका मिलता है इंडेक्स के अंदर आपको होल्ड में 2 से 3 बार चांस मिल जाता है ट्रेड करने का। ठीक है, तो यहाँ पे क्या था, रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट। ओके, बार बार आपको समझाते हैं कैसे ट्रेड किया जाता है रेजिस्टेंस ब्रेकआउट पे। यहाँ देखिएगा बुलिश पेनिट्रेटिंग कैंडल, और जैसे इसका हाई ब्रेक हुआ आप चाहे तो यहाँ पे बाय कर सकते हैं या फिर जब रिटेस्ट करने आता है तो इस यहाँ पे भी आप बाय कर सकते हैं। तो ये था आपका बाइंग एरिया, यहाँ पे या फिर यहाँ पे आप बाय कर सकते थे। ओके, अब बात करेंगे कल के लिए, कल ये किस तरीके का मूवमेंट दिखा सकता है। तो चलेंगे दोस्तों थोड़ा सा फोरेस्ट टाइम फ्रेम पे यहाँ पे और थोड़ा सा इसको जूम आउट करते हैं। यहाँ देखिए बहुत अच्छा इसने क्या किया, रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दिखाया है। तो निफ्टी है आपका, ओके, निफ्टी बाईस हजार ध्यान सुनिएगा, 20,050 और 20,000 ये क्या है, काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। इसके ऊपर जब तक निफ्टी है तब तक क्या है, बुलिश जोन में। ओके, थोड़ा सा नीचे डिप ले सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, बट वो बाय ऑन डिप ही होगा। बियरिश कब होगा, जब ये 22,000 के नीचे सस्टेन करेगा तो बोल सकते हैं कि निफ्टी क्या है, बियरिश में है। ठीक है, तो कल के लिए थोड़ा सा बात करेंगे। देखिए कल यदि निफ्टी क्या करता है, इस कैंडल का लो ब्रेक करता है, थोड़ा सा आते हैं 30 मिनट टाइम फ्रेम पे, यहाँ पे यहाँ देखिएगा एक shooting star type pattern form है। यदि दोस्तों कल क्या करे, निफ्टी इस कैंडल का लो ब्रेक करता है 22,098 का, कितना 22,098, ये लो ब्रेक करता है इस कैंडल का लो, तो हो सकता है ये यहां से कहां आए 22,000 तक ये आ सकता है। ठीक है, यहां तक आ सकता है, तो इंट्राडे में आपको एक सेलिंग का मौका मिल सकता है। बट यदि ये क्या करे, यदि ये क्या करे, यहां देखो फोर एच पे देखो, थोड़ा समझो, समझना पड़ेगा, टेक्निकल डेप्थ में आपको सीखना होगा। ठीक है, यहां पर रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट है, आप देखो ना ये क्या है, रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट है। यदि इसके ऊपर ही रह गया, ठीक है, इसका लो ब्रेक नहीं हुआ, इसके ऊपर रह गया कंटिन्यू है, मीन्स कि 22,100 के ऊपर ये कंटिन्यू रह जाता है, तो फर्दर यहां से मार्केट ऊपर ही जाएगा, नीचे नहीं आएगा। समझ में आ गया? जो मेन बियरिश ये कब होगा, यदि ये 22,000 के नीचे जाएगा देन होगा। ठीक है, यहाँ पे 30 मिनट टाइम फ्रेम पे एक छोटा सा पैटर्न फॉर्म है, हो सकता है यदि लो ब्रेक हो तो वो 22,000 तक आ सकता है, तो आपको सेलिंग का मौका मिल सकता है, 40-50 पॉइंट आप ले सकते हो उसमें। ठीक है, लेकिन यदि ये क्या करे 22,100 के ऊपर कंटिन्यू रहता है, इसके ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या हुआ, रेजिस्टेंस का ये बुलिश कैंडल है, हाई ब्रेक किया और यहाँ पर रिटेस्ट के लिए आया हुआ। यदि इसके ऊपर रहता है, लो ब्रेक नहीं करे, इसके ऊपर रहता है कंटिन्यू, तो फिर फर्दर यहाँ से मार्केट ऊपर जा सकता है according to support resistance. Okay दोस्तों, चार्ट को एवरी टाइम फ्रेम पे देखना जरूरी है, किस टाइम फ्रेम पे क्या बना है, कहीं पे रेजिस्टेंस ब्रेकआउट है या फिर कहीं पे आ, कोई सेलिंग पैटर्न फॉर्म है या बाइंग पैटर्न फॉर्म है, एवरीथिंग देखना होता है। सिंगल सेटअप से आप मार्केट में पैसे नहीं बना सकते हैं। ठीक है, दो चार सेटअप को यूज करना ही होगा आपको कंबाइंड करके। ठीक है, बात करेंगे बैंक निफ्टी के बारे में। तो बैंक निफ्टी का चार्ट आज हमने सेंड किया था और प्रीवियस वीडियो में कहा था यहाँ पे क्या एक इवनिंग स्टार पैटर्न फॉर्म है, क्या है, इवनिंग स्टार पैटर्न, और इसके अकॉर्डिंग यदि मार्केट दोस्तों 46,500 के आसपास में ओपन होता है तो क्या होगा, बहुत अच्छा सेलिंग जोन होगा और यहाँ से ये स्लोली 46,300 और 46,000 आ सकता है अकॉर्डिंग टू दिस पैटर्न। ठीक है, हुआ क्या, आज मार्केट की ओपनिंग हुई थी 46,600 के आसपास में। ठीक है, और वहां से इसने 46,300 के आसपास का कुछ लो लगाया था। एक बार चेक कर लेते हैं इस कैंडल का लो, यहाँ पे देखिए इसका लो कितना है, दोस्तों इसका लो है 46,320। अब देखिए आप 46,320, ओके, बहुत अच्छा इसने स्टार्टिंग में ही जब मार्केट ओपन हुआ था, यहाँ पे देखो, यहाँ पे थोड़ा सा आपको ले चलेंगे, इसको दोस्तों मिनिमाइज करते हैं और यहाँ पे दिखाना चाहूंगी। यहाँ पे देखिएगा ये क्या था, सेलिंग जोन, ये यहाँ पे, और बहुत अच्छा नीचे आया। मीन्स कि मॉर्निंग में ही ओपन होते ही 300 पॉइंट के आसपास गिरावट हुई थी, उसमें से आपको 100 पॉइंट लेना था इंट्राडे के लिए, तो इसने दिया, ठीक है। बाद में जाकर के ऐसा हिट हुआ, ऐसा नहीं कि ऐसा हिट नहीं हुआ। आवरली टाइम फ्रेम का चार्ट आप देखेंगे तो इसने आवरली पे ऐसा हिट किया, बट इंट्राडे में इसने आपको टारगेट दे दिया था, ठीक है। अब बाद में एसएल हिट हुआ तो डिस्टेंस का ब्रेकआउट था, इसलिए इसने एसएल हिट किया। और अगेन लास्ट में आप देखोगे तो यहाँ पे इसने सेलिंग का एक और मौका दिया था और हमने आपको मैसेज किया था कि निफ-, बैंक निफ्टी में क्या है, शूटिंग स्टार पैटर्न फॉर्म है, यहाँ पे देख सकते हैं। और बहुत अच्छा 150 पॉइंट के आसपास की गिरावट हुई। तो बार-बार कहते हैं हमेशा आप वेट करो, आपको मौका मिलेगा, ट्रेड आपको मिलेगा मार्केट में, ठीक है। चलिए बात करें कल के लिए, कल बैंक निफ्टी किस तरीके का मूवमेंट दिखा सकता है, तो थोड़ा सा चलेंगे दोस्तों। यहाँ पे देखो आवरली टाइम फ्रेम पे क्या है, एक इवनिंग स्टार पैटर्न फॉर्म है। मीन्स कि कल यदि इस कैंडल का लो ब्रेक होता है और इस कैंडल का लो है आपको 46,453 का, छियालीस हजार चार सौ तिरपन रुपए का, ठीक है। यदि ये लो ब्रेक होता है तो मार्केट अगेन हो सकता है यहां तक ही आए, ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट है 46,350 से 46,300, काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। तो यदि 46,453 ब्रेक होता है तो 1 से 46,350 से 300 और ये ब्रेक हुआ, देन ये 46,200 भी आ सकता है, okay, according to hourly time frame. But इसी चार्ट को आप देखेंगे यदि फोर एस टाइम फ्रेम पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कहाँ पे है, रेजिस्टेंस के पास में है, रेजिस्टेंस ब्रेकआउट ये दिखा रहा है, ठीक है। तो यदि ये लो ब्रेक नहीं होता है, ये लो ब्रेक नहीं होता है और ये कंटिन्यू क्या करे दोस्तों, कंटिन्यू 46,600 के ऊपर सस्टेन करे तो फिर क्या होगा, फिर अकॉर्डिंग टू सपोर्ट रेजिस्टेंस ये यहां से फर्दर क्या करेगा, फर्स्ट ऑफ ऑल ये 47,000 और ये ब्रेक हुआ, इसके ऊपर सस्टेन किया तो फर्दर यहां से 47,300 से 500 भी जा सकता है। इसलिए कहते हैं चार्ट को एवरी टाइम फ्रेम पे देखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एच फोर पे क्या है, ये रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट ये दिखा सकता है यदि 46,600 के ऊपर सस्टेन करे देन, क्योंकि इसने कंफर्मेशन यहाँ पे दे दिया है, ठीक है, कंफर्मेशन देख सकते हैं आप दे दिया है, ये लो ब्रेक नहीं किया है, एसएल यही है, ओके। तो बार बार इसलिए कहते हैं रिटेस्ट पे एंट्री करना चाहिए। यदि यहाँ से बैक हुआ तो बहुत अच्छा बाइंग का मौका मिलेगा, नहीं ये लो ब्रेक हो गया तो फर्दर यहाँ से मार्केट नीचे आ सकता है।
तो आपको समझना होगा रेजिस्टेंस ब्रेकआउट पे कहाँ पे रियल ब्रेकआउट है, कहाँ पे फेक ब्रेकआउट है, ओके, और कैसे उस पर ट्रेड करते हैं, ये सारा कुछ आपको सीखना होगा। वीडियो भी है, आप चाहे तो उसको चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों बात करेंगे Fin nifty के बारे में, कल इसकी Expiry भी है, तो इसमें भी आप देख सकते हैं आवरली टाइम फ्रेम पे क्या है, एक इवनिंग स्टार पैटर्न फॉर्म है। मीन्स यदि इस कैंडल का लो ब्रेक होता है, ठीक है, ट्वेंटी थाउजेंड कितना दोस्तों, इसका जो लो है twenty thousand five twenty one का, यदि ये लो ब्रेक होता है तो फर्दर यहाँ से हंड्रेड पॉइंट के आसपास की गिरावट देखने को मिल सकती है। मीन्स कि यहाँ से कहाँ तक आ सकता है, ट्वेंटी थाउजेंड फोर ट्वेंटी के आसपास, चार सौ से मतलब फोर ट्वेंटी से ट्वेंटी थाउजेंड फोर हंड्रेड तक ये आ सकता है, ठीक है। और यदि ये लो ब्रेक नहीं होता है, कंफर्मेशन नहीं मिलता है, तो अगेन आपको दिखाऊंगे फोर एस टाइम फ्रेम पे सेम, यहाँ पे आप देखेंगे तो इसमें भी क्या है, रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट है। आप देखो सेम चीज, सही में सेम है। तो यदि फिन निफ्टी twenty thousand five fifty के ऊपर कंटिन्यू सस्टेन करता है तो फर्दर क्या होगा, यहां से ये ऊपर भी जा सकता है, मीन्स कि यहाँ पे बाइंग का मौका भी मिल सकता है। तो आवरली के अकॉर्डिंग यदि एग्जीक्यूट होता है तो सेलिंग का मौका मिलेगा, और यदि लो ब्रेक नहीं होता है तो क्या होगा, फोर एच के अकॉर्डिंग ये आपको बाइंग का मौका भी दे सकता है। तो ऐसा नहीं कि मार्केट ओपन हुआ, ओपन होते ही ट्रेड करते हैं, बिल्कुल नहीं। इंट्राडे के ट्रेंड को पहले सम, पहले समझिए, इंट्राडे मार्केट क्या कहना चाह रहा है, उसका ट्रेंड क्या है, बुलिश है बियरिश है, उसके अकॉर्डिंग आप ट्रेड बनाइए। ओके दोस्तों, आज इंट्राडे में हमने एक स्टॉक के बारे में बात किया था। मार्केट ओपन होते ही स्टॉक का नाम क्या था, बजाज फाइनेंस। रीजन क्या था, तो यहाँ पे morning star deal time frame पे और साथ में ओपन लो सेम था, रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट था, तीन तीन टेक्निकल था। Okay, candlestick pattern, open low same और साथ में रेजिस्टेंस ब्रेकआउट, जिसकी वजह से मोर देन मतलब 150 पॉइंट से भी ऊपर का आज इसमें मूवमेंट देखने को मिला। बहुत अच्छा मूव इसने दिखाया। ओके, बट अभी भी ये क्या है, बाय ऑन डिप में है, तो जब जब नीचे मिले सपोर्ट के पास में आप इसको बाय कर सकते हैं। काफी अच्छा इसका टारगेट अपसाइड में है, यहां तक दोस्तों ये जा सकता है। मीन्स की जो टारगेट है इसका 6950 से कितना 7000 का टारगेट है। तो बाय ऑन डिप की स्ट्रेटजी आप इसमें यूज कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आप लोग लाइव मार्केट अपडेट चाहते हैं तो इसके लिए क्या करेंगे, Nivesh Academy ऑफिशियल चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें आपको लाइव मार्केट अपडेट देखने को मिलता है, आप देख सकते हैं होल डे। दोस्तों यहाँ देखो पेटीएम का चार्ट था, Bajaj finance open low same, Nifty open high same, keep eye on bank Nifty आप देख सकते हैं। ओके, यहाँ देखिए बजाज फाइनेंस का चार्ट, तो होल डे आपको यहाँ पे अपडेट देखने को मिलता है। ठीक है, तो आप चाहें तो आप चाहें तो इसको ज्वाइन कर सकते हैं, काफी कुछ सीखने को आपको मिलेगा लाइव मार्केट में। दोस्तों यहाँ पे जो भी हमने बताया है कोई भी टिप्स रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, आपको ट्रेड करना होगा, खुद के एनालिसिस के अकॉर्डिंग ट्रेड कीजिएगा। आशा करते हैं आज के वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा। फिर कोई डाउट होगा, क्वेरी होगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।